शायद अद्भूत वीरों को ही नसीब होती है बेमिसाल वफादारी। हम उस वीरता के साथ उस मुहबबत को भी सलाम करते हैं। दुश्मन पर तहर बनका तूपने वाले इस शेरशाह का एक नाजुक और नरम पहलू भी था। क्याप्टिन बत्रा की एक प्रेम कहानी थी। एक ऐसी लड़की जिनसे वो लोटने के फॉरन बाद शादी करना चाहते थी। दोनों ने निरणे किया था कि वो विवाह करेंगे कारगिल के युद के बाद और विक्रम जहां भी धोते थे। किसी भी ऑपरेशन में या किसी और पोस्टिंग में चाहे सोपोर रहे हो या किसी कोर्स पर रहे हो तो उनका ये नियम था। मोबाइल फोन से पहले की है ये बात कि साथ बजे बुधवार शाम उनकी ये मित्र टेलफोन के पास होती थी अपने घर पर और ये फोन करते थे। रास में युद के दौरान फोन कहां से मिलेगा। तो मैंने खुद ही कहा कि आप मेरे सैटलाइट फोन के इस्तमाल कीजे और उनका चेहरा जैसे खिल गया और दोनों ने निरने तो एकर ही लिया था कि युद के बाद वो विवाह कर लेंगे। वो बात थी 1999 की। आज तक उस महिला मित्र ने विवाह नहीं किया और शायद आज भी उन्हें फोन का इंतजार रहता है। बेहद निजी होने के कारण हम आपको उस लड़की की तस्वीर नहीं दिखा सकते। हाँ इतना जरूर बताएंगे कि उन दोनों की मुहबत गहरी थी। इतनी गहरी कि अपने विक्रम के इंतजार में उन्होंने आज भी शादी नहीं की। बहुत पहले ही उन्होंने हमें ये बता दिया था, इस बात से अवगत करा दिया था कि अगर मेरी शादी आपने करने का जैसे सोचते हैं कि हम लड़कियां देखेंगे और तेरी शादी करेंगे तो मेरे लिए कोई लड़की ना देखना, मेरी एक क्लास फेलो है, मैं उसी को पसंद करता हूँ और आप से मैं उसकी इंट्रोड़क्शन करवा दूंगा और आपने मेरे से उसी से शादी करना उसने ये एकदम से प्रण ही ले लिया था कि मैं शादी नहीं करूंगी और आज तक वो स्टिल शी इस अन्मेरिट जब वो अपना कॉलिज बे थे तो उनकी एक फ्रेंड थी दिम्पल और ये वरी क्लोस और था हमारा भी भी था कि जब ये वाड़ी तो विक्रम जब बेटलफील में गया था तो जुसने बोला था कि जब बंसी बैक फ्रम देटलफील तो दोनों की शादी करेंगे और अनफोर्चुनेटली आठ जुलाइ को विक्रम का जब हमें खबर मिला तो यो मेरी लास्ट मीटिंग उन दिनों में 99 में डिम्पल के साथ ही थी थी थर्ड जुलाइ को मैं इंसिनेंटली चंडिकडाया हुआ था और मेरी शाताबदी थी चंडिकड टो डेली तो मेरेको झाल